है आप सब स्वस्थ होंगी तो आज में लेकर आए हो फिर्स के अधर्क विडियो जिसमें मैं सिखानेवाली हूं कपड़ा द दिके आप समझी हों मैं कोई चीज निरी वाली हूं तो मैं आज कर सकते हैं इस्टग्राम आइडिये संधे शर्मा 4308 वहां जाकर भी आप मुझे फॉर लाइक कमेंट जरूर कीजेगा तो देखे यहां पर मैंने जो पीस लिया है वो गोल्डन कलर की कपड़े का है जो की कुशा के लिए यूज होता है वो कपड़ा मैंने यहां पर लिया आ अपने कपड़ा ले सकते हैं कोई भी कपड़े से किसी भी कपड़े से बना सकते हैं बट इसी नाप से आपको बनाना है यहां पर दो मैंने लिये हैं अस्तर पीस लाइन के कपड़े तो आप मैं यहां बुकरम का यूज नहीं कर रहे हूं आप चाहें बुकरम ले सकते हैं तो देखिए यहाँ पर जो मैंने पीस लिया है ये 5-5 इंच से से में इंच है तो 5 इंचिस साइड से वब 5 इंच इस साइड से चाहँ आख ले ले लेना है तो सबसे पहले हम अन्य सो यूगल शरकार की दोती विगला क्या माने लिदrän यूगला सरकार की टोती के सिधा करने के बाद इसको हम सीधा करने के बाहु है लेट यह दोने स्थी करते यहां और यहां पर हम ये वाली कोड़ी आप से सब्सक्राइब सकते हैं विसबीत करने है इतना हिसा विजस करना है आ यहां अप वाद है अ पर प्रफट जो आगे की पार्ट है हमने वह अलका गोलाई देते हुए कट लेने आप चाहे से सीधा भी कट कर सकते कोई दिक्कत नहीं है इस तरह से करने के बाद हमें क्या करना है अब यहां पर हम छोटी छोटी प्लेट्स बनाएंगे इस तरह से यह बराबर आने चाहिए और इधर की साइड से हमने ऐसे बना देना है इस तरह से हमने इसको लगबग रखना है तो छे हम इसकी लगबग तो हमने इतना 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 इसको प्लेट को स्टिच कर लेकर यहां तक सिलाई हम लगाएंगे और ऐसा हमने दूसरी पट्टी में भी लगा लेना है कि देहें यहां पर हमने यह दोनों पार्ट जू हैँはは औरום नहीं लेसका पर शेली जाएंद कि तो थोर्डी जादा भी ले सकते हैं तो कि अगर आप प्टी नहीं लगा पा रह diffic sens अ तो और यहां पर इस तरीके से यहां से लेकर यहां तक लास तक हमने इसको यहां से यहां तक स्टिच करना है लास तक में हम इसको सिल लेंगे और आखिर में भी हमने इसको ऐसे ही फोल्ड करना है ऐसे फोल्ड करना है और लास तक इसको स्टिच कर लेंगे इसको पीछे की साइड हम ले जाएंगे देखिए इस तरह से इस तरह से ले जाएंगे और थोड़ा सा फोल्ड करते हुए ऐसे हम स्टिच करेंगे बट इससे पहले हम इसको डोरी को लगा लेंगे तो सबसे पहले हम इसको यहां तक स्टिच कर लेते तो मैं इसको इससे को स्टिच करके तब आपको प्लट पलटने के बाद हंट एक बार ऐसे फोल्ड करना है और एक बार फोल्ड करने पार इस तरह आप बना कर भी लगा सकते हैं । इस तरह के सीड़ेक्ड कर जाना है और इसको यहां सा किनारे किनारे नहीं आनी चाहिए अगर आईगी तो दोरी खीच नहीं पाएगी इसलिए हम किनारे गिनारे पर ब्लास तक shtich कर देना है यह तरह से हमने स्चिछ कर दिया है तो हमारा क्रश्चन जी की धूति थेयर होग इस तरह से पहना सकते हैं अगर और खास बात है कि इसकी लंबाई जो है चोडाई कमर की इतनी है कि आप नौइंच को और लड़ू बपल को भी क्रिष्ण भगवान को भी असानी से आएगी तो आठ और नौइक को भी पिना सकते हैं तो आप साथ अगर आपके रादा कृष्णी की जो हाइट है वो 7 और 8 इंच है और 9 इंच है तो ही आराम से उनको आएगी तो दोती को हम लग देते हैं साइड में अब हम बनाएंगे इनका रादारानी का बनाएंगे हम लेहंगा तो लेहंगा देखिए बनाने के लिए मैंने हैं यहां पर जो पीस लिया है वो लिया है लगभग 3.5 इंच का साड़े 8 इंच की लंबाई है एट पॉांगड एंड हाफ करना है तिर्शा हम फोल्ड करेंगे इस तरीके से इस तरीके से फोल्ड करेंगे तो यह बहुत यह आसान तरीका है राधरानी का जो लेंगा बनाने का इसमें कपड़ा बहुत कम लगता है और आसानी से यह बन जाता है तो देखें यहां से हम लेंगे कपड़ें गड़ां है इस तरह से तीन इंच पर ठीक है यहांपर निशान लगाएंगे और यहाँसे भी हमने तीन इंच पर निशान लगाएं ओन ये पर डॉनोन को हमने ऐसे फॉल्ड कर नहीं JAMES आप निशान लगा कि युए हुए एक किनारे को हमने है इ Theater लगबग यह है में एक संटी मे और कम है इस तरीक है से हम इसको नाप टेजाएंगे और यहां तक नाप लोगी यहां पर आ रहा है तो मैं अंदास से कट कर रही हूँ आप निशान लगाने के बाद ही कट करें और हल्की सी गोलाई इसमें जब आप निशान लगाएंगे तो आ जाएगी इस तरह से तो यहां पर हल्की सी गोलाई आ जाएगी तो देखिए इसका जो जब हम इसको खोलेंगे तो कुछ इस तरीके का यह नज़र आएगा ऐसे ऐसे नज़र आएगा उसके बाद देखिए हमें क्या करना है इनका नेफा भी हम लेंगे जितना बड़ा हमने वहां लिया तरह ए शुलर जब भी हम उतना अःफा लेंगे ठीक है और आप देखिए अब हमें क्या करना है अब हम क्या करेंगे इसको आप यहां से लेकर यह तक स्टिछ कर लेंगे ही ब्ला इसमें रख था सेमें तरीके से लितापतना है यहां डोलर के थां दलेंगे react को हम शुँज और बाद में चुभ ने करदें और को से महीं मैं पाता है आप पर आप shipping कुलाय है में लेंगा है से पर अब हमेर नहीं हुदा और कि यह पर उनका में नीं कुछ पट्या ली है जाए लग भग चार इंच की पटी है दोनों साइट से सेम है इसको हमने ऐसे करना है इस तरह से करना है और हमने इसको एक बार ऐसे मोग देना है और इस तरह से हम इसमें डिजाइन लगा लेंगे आप चाहें तो यह डिजाइन लगा सकते हैं आप चाहें तो इसके भी कर सकते हैं तो मैं यह डिजाइन जो है लगा क्योंकि यह हमारा हिस्सा जो नजर आएगा यहां पर हमें यह लखनी पड़ेगी ताकि यह हिस्सा हमारा नजर ना आए इस तरीके से हम इसको कम्प्लीट कर लेंगे अगर आप यह डिजाइन लगाना चाहते तो आप इस लैस को भी स्किप कर सकते हैं क्योंकि जब हम लगा सकते हैं तो मैं इस लेंगे में डिजाइन लगाऊंगी कुछ यहां पर और कुछ यहां पर इससे की लेंगा दिखने में सुन्दर लगी आप चाहें स्टोन वक्स से भी आप इसको डेकुरेट कर सकते हैं तो इस तरीके से हमारा ही लेंगा हो जाएगा रेडी तो इस के बाद हम बनाएंगी इनकी जो पगड़ी के लिए जो मैंने कपड़ा लिया है वो मैं आपको दिखा रहे हूं वो मैंने कितना लिया है और यह देखिए तो यहां पर मैंने दो पट्टियां लिए हैं कपड़े की और दो पट्टियां लिए हैं अस्तर की दोनों ही पीस मैंने लिए हैं दो अस्तर की पट्टियां दो कपड़े की पट्टियां लंबाई है इनकी लगबग दस इंच दस इंच इसकी लंबाई है और चोड़ाई है ड सबसे पहले हमने क्या करना है कि इस तरह से हम इसको पट्टी को रखेंगे ऐसे यह देखी इस तरह से पट्टी रखेंगे आप चाहें इसमें एक सैड से स्टिच करके और दूसी सैड आप ऐसे फोल्ड करके स्टिच कर सकते हैं तो जैसे भी आपको सही लगे आप वैसे इसको स्टिच कर ले तो आप पहले इसको स्टिच कर ले एक किनारे को पहले हम कर लेंगे एक किनारे को स्टिच ताकि आपको इसको बनाने में असानी हो तो यह वाला किनारा हमने यहां से स्टिच कर लेना है और य उसमें से आप पगड़ी उस तरह के से हैं मी लंबाई को धिiza बना सकते के कोंडे enthusiasm इसके थालु कि वेग के साथ लोग हैं में इसका तो और यह सा नहेंगे की दोनु से थो आने की बना को मैं और प्रटा 6 इंच और उस तरीके से आप इनकी चुन्ड़ी बना सकते हैं चुन्ड़ी में भी आप ये लाइन लगा सकते हैं अब क्या करना है देखिए यहां सक हमने इसको स्टिच कर लिया है इसको हम सीधा कर लेंगे सीधा करने के बाद इस तरह से अच्छे से हम प्रेस कर देंगे इस तरह से अगर आप इसके अंदर भी अगर आप बुकरम यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं बुकरम यूज करने के लिए बुकरम का साइज एक इंच का होना चाहिए सरफ एक इंच आपको बुकरम का इसके अंदर रखना है इसके अंदर आप बुकरम रखेंगे तो यह जो कैप है वो बहुत ही ज़द़ अच्छी से टाइट बनेगी तो मेरे पास बुकरम नहीं था तो मैं सिर्क कपड़े का ही यूज कर रहीं ताकि जिनके रावर बना ऺडन चोहां ह breeze कर देंग अच्छे से सेट कर देना है किया एक साइड जब pseudo मुण करेंगे तो इसके बाद हम यह फूर अधिस कर देंगे हैं और इंकिस जाए कि डूप अधिस कर दूझा। और हम क्या करेंगे दौनों पट्टियों के ऐसे बराबर रखना है और ऐसे इसको फोल्ड करना है ऐसे फोल्ड करने के बाद यह जो पट्टिया है यहाँ पर आप उंगली से इस तरह से सैट कर दें तो आसानी से मुढ़ जाएगी और ऐसे हमने इसको एक के उपर एक रख ले एब हैसे हम इसको पकड़ेंगे और पिछह की सैड ले जाएगे ऐसे और इसको हम स्टेच कर देंगे पिछह सै आप एक बार चैक कर लें कि ठीक से gossip हुआ या नहीं ओर थोड़ा सांदर करेंगे ऐसे रह बेंगे इतना हमने करना है ऐसे और बैक सैड में ऐसे दो ने जाते हैं इस तरह से लिए मोच झाल सीच वाइब यहां पर यहां पर सुई धागे से इसमें करती हूं क्योंकि यह बहुत ही जो है काफी कि यह टिकता है और जो गुलुगन वगेरा यूज करते हैं तो वाश करते समय वह कभी नकल जाता है इसको आप आस्तानी से वाश कर सकते हैं और इस तरह से आप इसको बना सकते हैं अगर आप ड्रेसे खाइदना चाहते हैं लड़ो पाल की तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कि कीजिए और वहां मुझे डियम कीजिए मैसेज कीजिए ए स्टै करने कि जिए कर देंगे इसको श्टेश करने के बाद हम यहां पर लगा देंगे टाका है इस तरह से तैकर करना है यह been cut कर देंगे कडिक आप में ुआप डी स्टाइस जो आई कर लो फै alma आएगा उससे आएका ऑराम से यह लड़ोगर कर दूदय सूरी राधяться को आराम से आएगा इस तरीकी से मैंने दूसरी कैप को भी रेडी कर लिया है को कि मैं राधा को भी यही ड्रेस गया जो कैप है रोड़ी पनाती दोंको पगड़ी पनाती तो चली अब हम बनाएंगे इनकी चोली बाकि देखिए दोनों चीज़े हमारे रेडी हो गई है राध 4 पठ्टियं लिए हैे दो हमने कपड़ की लिए है तो मैं लाइनिंग का आपको पता देती हूं मिजरमेंट बही सेम आपका इसका ही है कपड़े का पहई है अधि यसकी जो लंबाई है वह मैंने रखी है 14 इंच इस तरह से 14 इंच लंबाई रखी है ताकि जो चोली है वो छोटी ना रहे काफी बड़ी रहे तो 14 इंच आप लंबाई रख ले और चोड़ाई है वो है लगभग 6 1,2 से 25 इंच बड़ चोड़ाई है अब मैं क्यَ करना है कप्ड़ को भी उस तरह से लेना है यह देहिए और प्ड़ा ले ऑब अवे यहां पर किनारे किनारे पर इसम्हाय लगा लेंगे तो 2 तरफ में चिमिन करने हों कि अगरा क्या करना है कि मैंने स्टेच कर ली और सीधा कर लिया लगा लिया है मैं असकी लगाने केबाद हम इसको ऐसे दोनों को बराबर ना पर और यहां से हम कट कर लेंगे आप बाद में भी लेस लगा सकते हैं पहले आप कट कर लिजे उसके बाद भी आप लेस लगा सकते हैं तो देखिए लेस लगाने के बाद देखिए मैंने दोनों चोलिया जो हैं उन पर लेस लगाना है तो मैंने एक चोली का लेस लगा के आपको दिखा रही हूं उसके बाद अलएक किसे करना है हम इसको पीछे Wam जाएंगे निया तो बीच में शाड़ कर दूँगी वह सभाता हैável यहां यहा से यहां तक इसमें डबल श्चिछ कर सकते नेगा और आप जाहें इसको थोड़ासा कर सकते हैं यहां से इसको थोड़ासा कप्ड़ा हम मोड़ देंगे इस तरह से फिर हम इसमें डबल स्टिच लगा देंगे देखिए यह हमारी तयार हो गई है चोली इनको इस तरीके से पीछे की साइड ले जाकर ऐसे इनको बानना होता है बैक साइड में ठीक है इस तरीके से हम इनको बाननेंगे और इसको भी हमको ऐसे ही बानना है चाहे तो पत्ते के लिए आप को जितना हमने एक साइड का ले सकते हैं तीक है और मैं इस पत्ते को इसमें यूज करऊंगी और यह हो गया हमारा मुकुट तो यह इनका सेट हो गया और यह राद-राणी के मैंने इसमें जो पार्ट मैं लगा लिए हैं देखिए 1234 5678 90 11 12 13 14 15 16 1718 20 पीसे मेरे इसमें आये हैं और यह उनकी चोली और यह उनका मुकट आप चाहें दोती बना सकते हैं तो यह हमारा होगे फूरा रेडी सैट आपको पसंद आया होगा पसंद आया तो प्लीज लाइक किजिएगे शेर किजिएगे और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना ठरी बाणिर बाग।